नमस्कार दोस्तों, सो आज आप सबके लिए एक टॉपिक यहाँ पर लेकर आया हूँ, वो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से एक न्यूज़ आज आती हुई। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने फिलहाल एक जो नोटिफिकेशन जारी किया है उसके अनुसार उन्होंने किसानों के लिए यहाँ पर एक जो Scheme है उसको Continue किया है। ये Scheme कोई नई Scheme नहीं है, ये आपकी KCC से यानी किसान क्रेडिट कार्ड से जुड़ी हुई एक Scheme है, जिसके तहत यहाँ पर जो भी किसान अगर बैंक से लोन लेता है KCC के फॉर्म में, KCC एक तरह का टाइप ऑफ लोन है जो कि किसानों को दिया जाता है, पूरा इसको किसान क्रेडिट कार्ड कहा जाता है। आपका कैश क्रेडिट के फॉर्म में, सीसी अकाउंट के फॉर्म में यहाँ पर किसानों का एक लिमिट अकाउंट बना दिया जाता है, जो कि बनाया जाता है उनके पास कितनी जमीन है और उसके ऊपर किस तरह की वो कमोडिटी को ग्रो कर रहे हैं, उसके अनुसार एक कैलकुलेशन करके यहाँ पर स्केल ऑफ फाइनेंस के थ्रू एक KCC की लिमिट बना के दी जाती है। अब इन KCC की जो लिमिट बना के दी जाती है इसके तहत उनसे कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑब्वियस है चार्ज किया जाएगा, लेकिन यहां पर government of India every year एक नोटिफिकेशन जारी करता है जिसके तहत वो ये बताता है कि किसानों से जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो फिक्स इतना अमाउंट ही आप चार्ज कर सकते हो। तो फिलहाल ये काफी सालों से जो चल रहा है नोटिफिकेशन जो है वो सेम ही चल रहा है और इसको एक बार फिर से गवर्नमेंट ने Continue किया है। और फर्दर गवर्नमेंट ने यहां पर RBI ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ पर सभी बैंक्स को इंस्ट्रक्शन दिया, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि सभी के सभी किसानों से यहां पर आप 9% रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है चार्ज करेंगे, लेकिन 9% में से आपका जो 7% है वही आपको किसानों से चार्ज करना है, 2% उनको इंटरेस्ट सबवेंशन मिलेगा, यानी कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो बैंक को 2% देगी, जो कि लेटर ऑन आप किसानों के अकाउंट में क्रेडिट कर देंगे। तो किसानों को अल्टीमेटली जो इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट पड़ेगा वो 7% ही पड़ेगा। लेकिन यहां पर किसान अगर इसकी जो लिमिट इन्होंने बनाई है KCC की उसको बहुत सही ढंग से चलाते रहते हैं, जब भी ब्याज उनका ड्यू होता है ब्याज भरते रहते हैं, तो यहां पर उनको 3% का और यहां पर इंटरेस्ट में सबवेंशन देने की घोषणा की गई है। पहले भी ये थी, अब इसको Continue किया गया है। तो इफेक्टिव जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, अगर एक किसान KCC लिमिट बनवा रहा है और यहां पर बहुत सही तरीके से अपना जो ब्याज है वो जमा करवा रहा है, तो उसको अल्टीमेट जो रेट ऑफ इंटरेस्ट पड़ेगा वो 4% ही पड़ेगा। लेकिन इस बात में एक और चीज है कि एक किसान जिसने लिमिट जो है 3 लाख तक बना रखी है उसी को इसका बेनिफिट मिलेगा। हाँ, उसकी लिमिट 4 लाख है तो 3 लाख तक की अमाउंट का बेनिफिट तो उसको मिलेगा, लेकिन 1 लाख की अमाउंट पे ये जो एक्स्ट्रा ब्याज है, जो एक्स्ट्रा सबवेंशन है, ये उनको नहीं मिलेगी। तो ये आपका किसान क्रेडिट कार्ड से जुड़ा हुआ एक अहम फैसला यहां पर Continue करने की बात की गई है। और भी यहां पर बहुत सारी चीजें की गई हैं कि इन केस कोई नेचुरल कैलामिटी हो जाती है तो अकाउंट को हमें कई बार रीस्ट्रक्चर करना पड़ता है, कुछ चेंजेस लाने पड़ते हैं टर्म्स एंड कंडीशन में। इन दैट केस भी किसान यहाँ पर एलिजिबल रहते हैं इस तरह के सबवेंशन प्राप्त करने के लिए। तो ध्यान रखिएगा कितनी सबवेंशन है, कितना अमाउंट है, तीन लाख और सबवेंशन सात परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट कब मिलेगी, ये सब चीजें आपके एग्जाम पॉइंट से बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। चलिए इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे साथ बने रहिए और ध्यान रखिए आज रात अनअकैडमी दे रहा है आपको आज रात 12 बजे तक एक एक्स्ट्रा डिस्काउंट। अमूमन ये डिस्काउंट 10% होता है। अनअकैडमी प्लस आप परचेज करते हो तो आपको 20% डिस्काउंट यहां पर ऑफर किया गया है, जो कि यहां पर आज रात 28 तारीख 12 बजे तक अवेलेबल है। अवेल करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, क्लिक करके आप अनअकैडमी प्लस परचेज कर सकते हैं। वहां पर आपसे कोड पूछा जाएगा 20% डिस्काउंट के लिए, तो आप S B I one zero code इस्तेमाल करेंगे तो आपको 20% डिस्काउंट यहां पर प्राप्त हो सकता है। तो आप इस ऑफर को जरूर अवेल कीजिए। और मेरा बैंकिंग अवेयरनेस का कोर्स भी बहुत जल्दी इस चैनल इसी अनअकैडमी प्लस पे शुरू होने वाला है नेक्स्ट वीक से। बिल्कुल बेसिक से हम बैंकिंग फाइनेंशियल इकोनॉमिक अवेयरनेस करेंगे और उस कोर्स को देखने के लिए आपको अनअकैडमी प्लस सब्सक्राइब करना पड़ेगा। मेरे साथ बहुत सारे टीचर्स आपको अनअकैडमी प्लस पे पढ़ा रहे हैं और आपकी तैयारी को और बेहतर बना रहे हैं। तो जुड़िए, बने रहिए और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन को और बढ़िया कीजिए।